एक कपल एक विकेंड के लिए जगा बुक करते हैं पर वहाँ पर एक बहुत ही अजीब सा स्टेंजर था और इस स्टेंजर वाइप से अपसेस्ट हो गया इसके साथ ही मूवी केंड में बड़ा ट्विस्ट आता है जिसके लिए इस वीडियो को अंतक देखेगा अगर आपको वीडियो अच रखता है तो प्लीज इससे लाइक और कमेंट ज़रू कर दीजे पीना किस देरी के एक्स्प्लेंशन स्टार्ट करते हैं मूवी स्टार्ट होते हैं हम कपल को देखते हैं इसमें लड़की का नाम है ब्रायन और लड़की का नाम है कैसी है एक्च्वल में कैसी ये ब्रायन की फियांसे हैं उन्हें लग रहा था कि अपनी रिलेशन्शिप उन्हें सुधार नहीं चाहिए इसलिए विकेंड पर वो इटली में आये वहाँ पर कुछ दिनों के लिए बड़ा सा घर उन्होंने बुक कर लिया था ये दोनों आज इसके लिए बहुत ही एक्साइडेड है इनका कैब ड्रायवर इन्हें अलग सी जगा पर लेकर आता है ये सप्राइस थे क्योंकि उनका घर नहीं था जब ये उनके बुक की हुए घर पर पहुचे तो ये बहुत बड़ा होता है इन दोनों को ये बहुत पसना है घर में अंदर आते ही वाइन बड़ी हुई थी इस घर के ओनर ने उन्हें वेलकम किया था ओनर ने एक नोट में लिखा है कि मैं पास के शहर में हूँ अगर आपको मेरी ज़रुत पड़े तो आप मुझे कॉल कर सकते हूँ ये दोनों बहुत एक्साइडेट थे ब्राइन ने होम उनर की सब चीज़े वेगरा देखी बाहर बैलकनी में हो आग लगा कर थोड़ी सी वाइन वेगरा पूर करकर रखता है ये दोनों आज की इवेणिंग एक दूसरे के साथ ही एंज़ाइ करते हैं कैसी कह रही थी कि व्यू कितना ब्यूटिफूल है सब कुछ कितना सही लग रहा है तब ही ब्राइन का फोन बचता है कैसी ने का हम इस विकेंड के लिए हमारे फोन बन कर देते हैं और एंज़ाइ करेंगे ब्राइन भी इस बात के लिए मान गया वो अपना फोन रखने के लिए गया हुआ था तब ही कैसी का फोन बचता है एक आदमी का उसे कॉल आ रहा था और ये देखकर ब्राइन डिस्टरब हो गया एक्च्वल में कैसी ने उसे आदमी के साथ ब्राइन पर छीट किया था तो अब अपने रिलेशनशिप को सुदारने के लिए इस विकेंड पर वो आये हुए थे फिर से उस आदमी का कॉल आने पर ब्राइन को सब कुछ चीज़े याद आने लग गए और वो कैसी पर गुसा हो गया कैसी ने उसे नीचे बुलाय था ये तोनों फिर इंटिमेट होने वाले थे ब्राइन उसके पास गया वो उसके साथ इंटिमेट हो नहीं बाता कैसी भी इस बात से बहुत अपसेट होके वो रात में सोही हुई थी तो भी ब्राइन उसके पास आया वो उसे मनाने की कोशिश करता है पर कैसी बहुत गुसा थी वो उसे कुछ भी बात नहीं करती ब्रायन फिर घर में होमोनर की अलग-अलग चीज़े देख रहा था इसमें एक अजीव सी किताब थी यही पढ़ते ब्रायन सोजाता है सुबह उन्हें पर कैसी ब्रायन के लिए ब्रेकफास्ट बना दिया उसे फाइट नहीं करना चाहती है इसके बाद वो रनिंग की लेके रनिंग करते करते उसे प्रिवियस बाते याद आने लगे उसने ब्रायन पर चीट किया था उन्हें बड़ी फाइट हुई थी इस सारी चीज़े याद करते वो डिस्टब होकर नीची गिर जाती है इस वज़े से उसके पेर पर चोट आगी अब वो चल नहीं सकती थी रस्ते के साइट पर वो आती है और उसने लिफ्ट मांगी वो थोड़ा सा भी आगे गाड़ी तक जा नहीं सकती थी तो काड़ी से एक आदमी आया यह दोनों एक दूसरे को इंट्रोडूस करते हैं और इस आदमी का नाम था फेटरिको फेटरिको कैसी की चोट देखता है कहता है कि इसे मैं ठीक कर दूँगा उसने उसे उसके घर तक लिवट दी प्रिवियसली गलती से कैसी और ब्रायन जिस घर पर पहुँचे थे एक्चल में फेटरिको का घर था फेटरिको ने अपनी बुरी लाइफ इसी टाउन में गुज़ा रही है उसे यहाँ का पीस एंड कॉइट अच्छा लगता है कैसी ने कहा क्या तुम कभी नियू यॉक आये हो फेटरिको कहता है कि मुझे वो अच्छा नहीं लगता बहुत ज़ादा लोग होते है कैसी का घर आने पर कैसी ने फेटरिको को घर में इन्वाइट किया कहा कि तुमने मुझे बहुत हेल्प की है मैं तुमें कॉफी तो पिला ही सकती हूँ फेटरिको इसके लिए मना कर देता है यह ऐसी घर में आई और ब्रायन को ढूंड रही थी तभी अचानक से वो बहुत डर जाती है क्योंकि फेटरिको उसके सामने था उसने अपना माइंड चेंज कर लिया था यह दोनों फिर कॉफी विगरा पीते है पर थोड़ी दिर में ब्रायन वहाया ब्रायन फेटरिको को यहाँ देखकर सप्राइस था जो भी हुआ इसके बारे में कैसी ने उसे सब कुछ बता है ब्रायन कैसी से कहता है क्या हुज हमें शॉपिंग विगरा करने के लिए टाउन में जाना चाहिए फेटरिको आफर करता है कि मैं तुम्हें लिफ्ट दे सकता हूँ वैसी वह टाउन में जा रहा था ब्रायन कहता है कि हम टैक्सी ले लेंगे उसने मुझे help की थी Cassie कहती है कि अब मैं shower लेने के लिए जा रही हो अगर तुम जाहो तो मुझे join कर सकते हो Brian भी उसके पास आया उसके साथ वो intimate हो रहा था तभी उसे याद आया कि Cassie ने उस पर cheat किया है सारी images उसके mind में आ रही थी तो इस वज़े से कैसी के साथ अब भी intimate नहीं हो सकता अब हम देखते हैं कि इनकी घर में जो भी चल रहा है ये सारी चीज़े hidden cameras की वज़े से record हो रही है ये recording फेडरी को ही देख रहा था इसके पीछे के reason से आपको आगे पता चलेंगे इसके बाद ये तीनों मिलकर city में जा रहे थे फेडरी को पुछता है तुम दोनों मिले कैसे थे ब्राइन ने कहा कि हम coffee shop में मिले थे कैसी कहती कि उसे जोट मत कहो ये actual में एक dating app पर मिले थे कैसी ने फेडरी को से कहा कि ब्राइन को romantic चीज़े अच्छी लगती है और हम dating app पर मिले थे ये बात तो किसी को नहीं बताता फेडरी को कहता कि मैं समझ सकता हूँ बहुत सारे लोगों को grand gesture बहुत अच्छे लगता है कैसी ने कहा कि exactly इनकी third date पर ब्राइन ने कैसी के लिए बहुत अच्छा सा cook किया था इस date के बाद ही उसने decide कि कि ब्राइन से हो शादी करेगी इसके बाद है city में पहुँच गया ब्राइन फेडरी को को thank you भी नहीं कहता और वो यसे वहाँ से चला जाता है इस बाद पर कैसी उस पर गुसा होगे ब्राइन ने कहा क्यों clearly तुम्हे like करता है कैसी कहती है कि लोग दोस्ट भी हो सकते है ब्राइन को फिर से कैसी ने cheat किया है ये बाद याद आगे और इस पर वो बहुत जादो गुसा हो जाता है उसे कहता है कि तुमने जो भी किया इसकी images में मेरे दिमाग से निकान ली पा रहा उसने अब तक उसे माफ नहीं किया है कैसी को बहुत बुरा लगा कैसी ने का हम इस relationship को सुधारने के लिए यहाँ आए होए थे पर इस relationship अब सुधार नहीं निवाली वो उसे मेहा से चली जाती है वो रो रही थी और city में जाने के लिए कुछ पैसे निकाल रही थी यहाँ उसे ATM मशीन की language भी समझ नहीं आती है तबी उसके पास फेडरी को आ गया कैसी कहती है जब भी मुझे जरूरत होती है तुम हमेशा मुझे बचाने के लिए आ जाते हो कैसी ने बैसे निकाल लिये और वो घर चली जाती है ब्राइन अपसेट होकर एक बार में आया हुआ था तबी उसके पास फेडरी को आ गया ब्राइन ने जो ड्रिंक ओर किया था उसके जगह पर उसे कुछ और ही आ जाता है फेडरी को ने प्रॉपर ड्रिंक उसे दिया ब्राइन जिस तरीके से बेहेव कर रहा था इसलिए उसने फेडरी को को सौरी कहा अब ड्रिंक करते करते अपनी दिल की सब बाते उसे बदाता है कैसे ने जो भी किया था ये सब कुछ उसे बता देता है ब्रायन को एक्चुल में रॉक स्टार बनना था पर ये हो नहीं पाया वो अपनी जॉब से अपनी लाइफ से उतना खुश नहीं है पर उसके पास केसी है वो कैसे से बहुत पैर करता है पर कैसे ने जो भी किया इसके बाद उसे कमिट नहीं कर पाता फेडरिको बहुत शान था वो अपने बारे में कुछ भी नहीं बता था ब्रायन ने जब उससे पूछा तो कहता है कि मैं कॉम्पिटरस में काम करता हूँ यहाँ इसी बार में इन दोनों ने कुछ लड़कियों को नोटिस किया ब्रायन का माइंड फ्री करने के लिए फेडरिको कहता है चलो हम उनसे बात करते है यह सब बात करने लग गए ब्रायन और भी ज़्यादा ड्रंक हो गया फेडरिको कहता है कि हमें एक गेम खेलते हैं दो ट्रूत और एक लाए उसने ब्रायन से कहा कि आज रात जो भी होगा एक कल तुम्हें याद रहेगा तुम्हारे गर्फरेंट ने तुम पर सीट किया है आज रात में तुम्हारे घर पर जाऊंगा क्योंकि मेरे बास तुम्हारे घर की चावी है ब्रायन ने सुना पर वो इतना ड्रंक था तो कुछ कर भी नहीं पाता इन दो लड़कियों के साथ यही इस टाउन के होटेल में हो चला गया रात में सचमूझ में फेडरी को कैसी के पास आ गया था वो सो रही थी उसके बालों को हाथ लगाता है कैसी को लगा कि शायद ब्रायन ही है उसे किस करती है और फिर से सो जाती है अगली दिन ब्रायन उटकर जल्दी से घर वापस आ जाता है कैसी ने उससे कहा कि मैंने तुम्हारा बहुत वेट किया था ब्राइन उसे कल रात के बारे में कुछ भी नहीं बताता कहता है कि मुझे लग रहा था कि हम दोनों को ब्रेक की जरूरत है तो इसी वज़े से मैंने नाइट सिटी में स्पेंड की उसे शावर लेते लेते याद आता है कि फेडरीको ने कहा था कि मेरे बास तुमारे घर के चावी है अब यही बात वो कैसी से पूछता है कि क्या कल रात फेडरीको घर पर आया हुआ था कैसी इस बात पर गुसा हो गई कहती है तुम मुझे पर थोड़ा भी ट्रस नहीं करते है फेडरिको ने हमेशा हमें अच्छे से ट्रीट किया है तुम उस पर इतना गुसा क्यों हो ब्रायन को फेडरिको बहुत याजीव लगा था तो डारेक्लि उसके घर पर वो बहुच आता है जब उसने अंदर देखा तो खंडर जैसी सब जगा थी फेडरिको वहार रहता ही नहीं इसी के पैरलल की सीन में कैसी के पास फेडरिको आता है उसने रैबिट का शिकार किया था वो कैसी से कहता है मैं तुम दोनों के लिए आज रात कुक करना चाहता हूं कैसी भी इस बात के लिए मान के ब्राइन जल्दी से भागते भागते घर पर आया फेडरिको और कैसी बात कर रहे थे फेडरिको ब्राइन से कहता है मैं कैसी को कल रात के बारे में बता रहा था ब्राइन ने फेडरिको को प्राइवेट में बुलाया ब्रायन उसे कहता है कि अभी के अभी यहाँ से चले जाओ फेडरिको बोचता है कि हुआ क्या आप हम दोनों फ्रेंड्स नहीं ब्रायन कहता है कि मुझे तुमारे बारे में पता है तुम तो उस घर में भी नहीं रहते फेडरिको ने का कि अगर हम दोनों फ्रेंड्स नहीं तो क्या कल रात के बारे में सच सच में सब कुछ कैसी को बता दू तुम उन लड़कियों के साथ इंटिमेट होए थे ये बात पता चलने पर कैसी को बहुत बुरा लगेगा ब्रायन बोचता है कि तुम आखिर में चाहते क्या हो फेडरिको ने का कि मैं सिर्फ तुमारे साथ डिनर करना चाहता हूँ ब्रायन भी अब उसे कुछ भी बोल नहीं सकता डिनर के वक्ट फेडरिकों से कैसी बोचती है तुम अब तक सिंगल क्यों हो तुमें तो कुकिंग भी आती है फेडरिकों ने का मुझे सिर्यस लड़की अच्छी लगती है उसे जादा डेटिंग करना अच्छा नहीं लगता बाते करते करते फेडरिकों कहता है मुझे रैबिट की शिकार करना पसंद है क्योंकि उसके शिकार करने के लिए बहुत सारे एफर्स डालने पड़ते है उसे हमारे जाल में लेकर आना पड़ते है जब डिनर के बाद फेडरिको यहाँ से जा रहा था तो ब्रायन ने उसे कहा फिर से वापस मताना वरना मैं पुलीस को बलाऊंगा फेडरिको कहता है कि प्लीस ऐसा मत करो तुम्हारे लिए डिनर कुक करने के लिए मुझे बहुत बड़ी सजा होगी उसका मजाग लेकर वहाँ से चला गया ब्रायन कैसी से कहता है कि वो बहुत ही डेंजरस है कैसी को भी डिनर करते वक्त आज फेडरिकों से बहुत ही अजीव सी वाइब जा रही थी वो भी उसे डर रही थी ब्रायन ने फिर इस घर के ओनर को कॉल लगा दिया वो उसे कहता है कि एक नेवर है जो हमें बहुत ही तकलिव दे रहा है ओनर कहता है कि मैं कुछ ना कुछ तो करता हूँ इनकी जो भी सब कर्वरसेशन चल रही थी ये सारी फेडरिकों ने सुन ली कल रात के बारे में ब्रायन कैसी से कुछ भी छुपाना नहीं चाहता था उसने सब कुछ उसे बता दिया पर वो कहता कि उन लड़कियों के साथ उसने कुछ भी नहीं किया वो बहुत ही ज़ादा ड्रंक था कैसी अपसेट हो की वो पुछती है क्या तुम मुझसे रिवेंज लेना चाहते हो ब्रायन कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है पर हमारे साथ जो हुआ यह मैं भुला नहीं पा रहा था कैसी ने कहा कि मैं पूरी लाइफ तुमारे साथ ही बिताना चाहती हूँ वो बहुत सौरी थी इन दोनों ने अब एक दुसरे को माफ कर दिया था यह अब इंटिमेट होने वाले थे ब्रायन म्यूजिक लगाता है वह नीचे वाइन लेने के लिए गया वाइन निकालते होए बेस्मेंट का डोर अचानक से बन हो जाता है ब्रायन उसे ओपन नहीं कर पाता उसने आज़ पास सब चीज़े देखी तो नोटिस करता है यह वाइन की पीछे एक hidden door है यह door open करकर वो सारी चीज़े explore कर रहा था कैसी ने अपने bedroom में देखा कि वहाँ पर एक blindfold पड़ी हुई है उसे लगता है कि ब्रायन नहीं रखा हुआ है तो इससे पहन लेती है ब्रायन की जगा पर bedroom में फेटरी को पहुच गया ब्रायन को नीजे बंद करने वाला भी वही था वो उसके साथ intimate होने लगता है और कैसी को लग रहा था कि यह ब्रायन है थोड़ी देर में ब्रायन उस door से वे निकाल कर घर के अंदर पहुच गया फेटरी को ने उसकी आवाज सुनी और वहां से भाग गया कैसी भी वंडर करती कि अचानक से हुआ क्या उसने ब्लाइंड फोल्ड वेकरा निकाला तभी उसके मोबाइल पर notification आई यह एक वीडियो थी जिसमें ब्रायन उन लड़कियों के साथ इंटिमेट हो रहा है इसकी वीडियो रेकॉर्डिंग है इसे के पैरलल में ब्रायन जिस रूम में था वहां के टीवी पर अभी अभी फेटरी को कैसी के साथ इंटिमेट हो रहा था इसका फूटेज चलने लग जाता है ये दोनों अब एक दूसरे पर बहुत ज़्यादा गुस्सा थे ब्रायन को लगता है कि उस रात फेटरी को और कैसी इंटिमेट हो गया कैसी भी गुस्सा होकर इसके पास आई ब्रायन भुशता है कि टेप बनाना क्या तुम्हारे याइड़ा था क्या तुम मुझे और भी जेलस फिल कराना चाहती थी उस रात फेटरी को का मेरे पास आना मुझे ट्रंक करना कैसी अब तुम्हारा प्लान था कैसी अब और भी ज़्यादा गुस्सा हो जाती है कैती है तुम उन लड़कियों के साथ इंटिमेट होए थे उसने ब्राइन को उसकी वीडियो टेप दिखाए ब्राइन उसे समझाने की कोशिश कर रहा था पर एक ऐसे गुस्से में मोबाइल फेक देती है ये जाकर डारेक्ली कास से लगा और कास के पीछे ही हिडन कैमेरेज है अब ये देखकर ये दोनों सप्राइज थे इन दोनोंने फिगर आउट कर लिया ये फेडरी को उन्हें मैनोबलेट करने की कोशिश कर रहा है ये पुलिस को कॉल करने की कोशिश करते है पर एक रिमोट जगा है जहाँ पर कोई भी रिसेप्शन इने नहीं मिलता फोन की बैटरी भी अब खतम हो चुकी थी इन्होंने जो भी फिगर आउट किया है ये सारी चीज़े फेडरी को ने अपने स्क्रीन्स पर देखी वो डारेक्ली इनकी घर पर आ जाता है लगी थी मुझे पता नहीं था कि मैं उसके प्यार में पर जाओंगा फेडरी को के हाथ में चाको था तो ब्रायन उस पर जबक पड़ता है ये दोनों एक दुसरे को मारने की कोशिश कर रहे थे दभी कैसी ने किली और डारेक्ली फेडरी को के पेट में उडाल देती है उसकी यहाँ अपर इंस्टनली डेथ हो गई इन दोनों को समझ में नहीं आता कि अब क्या करना चाहिए ब्रायन कहता है कि हम पुलिस को कॉल नहीं कर सकते हम एक अलग कंट्री में है अगर हम इन सब चीजों में फस गए तो बहुत ही ट्रबल होगा सब लोग इन्हें दोशी मानेंगे यह इस बॉडी का क्या करें सोच रहे थे तब ही होम ओनर वहाँ पोश गया वो कहता है कि मैं चेक करने के लिए आया क्या सब कुछ ठीक है या नहीं ब्रायन और कैसी ने डेड़ बॉडी छुपा दी थी ब्रायन कहता है कि वो आदमी फिर से वापस नहीं आया अब वो हमें तंग नहीं करेगा होम ओनर कहता है कि फेडरी को पहले पास में रहाग करता था पर उसे कुछ फाइनांशल प्रॉलम आया वो अभी भी उसी घर में रहता है यह होम ओनर को पता नहीं था सब कुछ ठीक है तो वो वहाँ से चला कि डारेंग लिए वो फेडरी को के घर पर आता है उसने सारे कैमेरेज चेक किये इसका मतलब है फेडरी को और होम ओनर यह दोनों मिलकर यह सब कर रहे थे होम ओनर ने कैमेरेज में देखा कि स तरीके से कैसी ने फेडरी को को मार दिया है वो बहात ज्यादा गुसा हो जाता है होम ओनर फिर से वापस आया वो कैसी से कहता है तुम लोगों ने जो भी किया इसके बारे में मुझे पता है इस सब को तुम एडमिट कर लो ब्रायन बीचे से होमोनर को भी मारने के लिए आ रहा था तबी उसने गन निकाल ली ब्रायन क्याता है कि वो हमें मारने वाला था हम सिर्फ सेल्फ प्रोटेक्शन कर रहे थे हमोनर ने का तुम्हें उसे मारना नहीं चाहिए था अब मेरे बास कोई भी चॉइस नहीं है वो ब्रायन को मारने वाला था तबी कैसी ने उस पर चाओ को चला दिया हमोनर की भी डेथ हो गए इसके बाद इन्होंने डेड बॉडिस को जला दिया ब्रायन ने जाकर फेडरिगों के घर में सब कुछ चीजी देखी इक इस तरीके से रेकॉर्ड किया करता था उसने सारे रेकॉर्डिंज को मिटा दिया जो भी हुआ इसके लिए कैसी बहुत वरीड थी पर ब्रायन उसे कहता है यह हमारा सिक्रेट रहेगा इसके बारे में किसी को भी पता नहीं चलेगा यह दोनों फिर बहुत टाइम बात फरस्ट टाइम इंटिमेट हो जाते हैं जो भी चीजों से इन दोनों को गुजरना पड़ा इससे इनकी रिलेशनशिप स्टॉंग हो गी है सारी चीजों को कवर अब करकर यह दोनों यहां से निकल जाते हैं अब इसके बाद मुवी का ट्वी स्ट आता है कि घर के बाहर भी कैमेरेज लगे हुए थे इन कैमेरेज में जो भी रिकॉर्ड होता है यह सारी चीजे एक प्राइवेट वेबसाइट पर लाइव ब्रॉडकास्ट होती है आज जो भी हुआ जिस तरीके से ब्राइवेट और कैसे ने मर्डर्स किया इस सारी चीजे उस वेबसाइट पर दीख रही थी पूरे वर्ड में जिन भी लोगों को इस वेबसाइट का एकसेस है इस सारे लोग इसे देखकर दंग रह जाते है अब इन लोगों को पता तो था पर इन में से को भी बोल देनी वाला क्योंकि ये वेबसाइट इलिगल है ब्राइवेट और कैसे के रिसॉर्ट की तरह इस वेबसाइट पर बहुत सारे अलग-अलग होटेल भी है जिस तरहिके से इनके होटेल की रेकॉर्डिंग चल रही थी उसी तरहिके से पूरे वर्ल्ड में जलती है सब कुछ साइट पर ब्राड़कास्ट होता है पर ये सब इलिगल है कैसी और ब्राइवेट ने जो भी किया इसके बारे में किसी को बता भी नहीं सकते है ये बात यही कतम हो जाती है इसी तरहिके से आज का विड़ा हम एंड करते है अगर आपको एक्स्प्रेशन अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देजेगा मैं बहुत सारी मुविस लेकर आते रहता हूँ तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दानों मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक ने मुवी के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया